भारतीय टीम हाल में ही श्रीलंका के खिलाफ वनडे और T20 series खेली। T20 series में Team India ने 3-0 से क्लीन स्वीप किया, वहीं वनडे सीरीज में मन मुताबिक परिणाम नहीं मिला। वनडे सीरीज में Team India को 0-2 से हार झेलनी पड़ी। नमस्कार, प्रणाम, मैं आदित्य गर्ग और आप देख रहे हैं Reporter Ji. लेकिन अब वो बात तो बीत गई जब श्रीलंका से one day series team India हार गई है। अब आपके पास लेके आए हैं मेहमान bangladesh india का दौरा करेगी और इस दौरे पे टेस्ट मैच और T20 दोनों ही होंगे। तो क्या Schedule का ऐलान हुआ है और कहां पर मैच होने वाला है और कब से मैच होने वाला है, आइए आपको बताने की कोशिश करते हैं। अब रोहित एंड कंपनी अगले महीने तक कोई भी इंटरनेशनल मैच नहीं खेलेगी। भारतीय टीम सीधा सितंबर में bangladesh के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलेगी, इसके बाद T20 series होगी। आइए जानते हैं इसके लिए Team India का Schedule कैसा है। 19 दिसंबर को खेला जाएगा पहला मैच। टेस्ट और T20 series खेलने के लिए bangladesh की टीम भारतीय दौरे पर आएगी। पहला टेस्ट 29 सितंबर को चेन्नई के मैदान पर खेला जाएगा। फिर दूसरा टेस्ट 27 दिसंबर से शुरू होगा। यह मुकाबला कानपुर में खेला जाएगा। दोनों ही टेस्ट मैच भारतीय समय अनुसार सुबह 9:30 से शुरू होगी। वहीं आपको बता दें, test series world test championship का हिस्सा है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की पॉइंट टेबल में भारतीय टीम पहले पायदान पर मजबूत है। टीम ने अभी तक 9 मैच खेले हैं, जिसमें से 6 में जीत दर्ज की है और 2 में हार झेलनी पड़ी है। भारत का PCT 68.51 है। वहीं bangladesh की टीम 8वें नंबर पर मौजूद है। टीम ने अभी तक 4 मुकाबले खेले हैं, जिसमें से सिर्फ एक ही मैच जीता है। टीम का PCT 25.00 है। ऐसे में होने वाले टेस्ट सीरीज दोनों ही टीमों के लिए अहम है। भारतीय टीम और bangladesh के बीच T20 की सीरीज खेलेगी। पहला मुकाबला 6 अक्टूबर को, दूसरा 9 अक्टूबर को, तो वहीं तीसरा 12 अक्टूबर को खेला जाएगा। यह मैच क्रमशः धर्मशाला, दिल्ली और हैदराबाद में खेला जाएगा। तो मेहमान bangladesh जब भारतीय टीम का दौरा करेगी तो उसमें टेस्ट और T20 दोनों ही शुमार हैं। तो T20 fans के भी अपने मजे हैं और टेस्ट के भी अपने मजे हैं। लेकिन आपको बता दें कि ये जो टेस्ट मैच होने वाला है ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाजे से बहुत ही बड़ा मुकाबला होने वाला है। यहां दोनों ही टीमें चाहेगी कि टेस्ट जीतकर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में अपनी दावेदारी को और मजबूत करें। और भारतीय टीम जो पिछले बार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप बनने से चूक गई थी, इस बार वो चाहेगी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में जाए और गदा अपने नाम करें। गदा मतलब आपको तो पता ही होगा कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का जो ट्रॉफी है वो किसी गधे से कम नहीं है। जिस भी टीम ने ये ट्रॉफी जीता है उसको टेस्ट का महारथी माना जाता है। पिछले बार तो Team India चूक गई थी, इस बार वो जोरों और शोरों से दम लगाएगी और चाहेगी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीतकर उसे भारत मतलब अपने देश लाया जाए। Team India का bangladesh का Schedule आपको कैसा लगा आप भी बता सकते हैं हमें कमेंट बॉक्स में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Reporter Ji को अभी सब्सक्राइब करें। तब तक देश और दुनिया से जुड़े तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Reporter Ji.